हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्ण कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel computer gyan book. स्वागत है आपका हमारे इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में। दोस्तों अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन आपको ध्यान से ऑन करना है। इसके अंदर तीन ऑप्शन आते हैं, आपको सेलेक्ट करना है ऑल नोटिफिकेशन, जिससे क्या होगा कि मेरा जो भी वीडियो मैं डालूंगा यूट्यूब के ऊपर तो आपके पास में नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो दोस्तों आज हम जिस वीडियो की बात करेंगे, जिस वीडियो के बारे में आपको ये वीडियो दिखाया जा रहा है, जिस टॉपिक के बारे में, वो टॉपिक्स मैं आपको बता देता हूँ। देखिए मैंने MS Word में जो है होम टैब डाला था, तो होम टैब के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट टूल होते हैं जो ऑफिस में आप काम में ले सकते हो। आज हम बात करेंगे insert tab के अंदर। देखिए insert tab में आपको दिखाता हूँ, insert tab के अंदर जो इम्पोर्टेंट जो टूल्स होते हैं उनकी हम बात करेंगे, जिसके अंदर हम कौन कौन से कार्य कर सकते हैं, उनसे हम क्या यूज में ले सकते हैं उनको, और किस काम में ये आते हैं। तो दोस्तों इनका हम अध्ययन करेंगे आज। और दोस्तों अभी तक मैंने जितने भी वीडियो डाले हैं वो आपको कैसे लगे हैं आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और वीडियो को आपको अपने दोस्तों को, फैमिली को, फैमिली मेम्बर्स को या अपने रिलेटिव कोई भी, उनको आपको शेयर करना है। दोस्तों अगर आप शेयर करोगे तो आपके द्वारा शेयर किया हुआ नॉलेज किसी के काम आ सकता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का जो है टॉपिक्स। और टॉपिक्स स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देता हूं कि स्टूडियो वॉइस जो है वो आएगा, लेकिन थोड़ा लेट आएगा क्योंकि कुछ प्रॉब्लम्स हो रही हैं। कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से मैं जो है स्टूडियो वॉइस लेके आ रहा हूं, क्योंकि दोस्तों कुछ रीज़न ऐसे भी होते हैं कि आपको बताए नहीं जा सकते हैं और कुछ रीज़न ऐसे भी होते हैं जिसको आपको बताना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों कुछ टाइम लगेगा और कुछ टाइम लगने के बाद आपका स्टूडियो वॉइस आ जाएगा। और कुछ दोस्त मेरे हैं जो कमेंट कर रहे हैं उनसे मैं यही कहूँगा कि आप कमेंट कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि उनका भी वॉइस बना सकें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो और देखते हैं आज का टॉपिक्स क्या टॉपिक्स रहेगा अपना। तो सबसे पहले आपको जो है MS Word open कर लेना है। MS Word open करने के बाद आप जो है इसके अंदर इसे ओपन करोगे तो आपका कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। तो इसके अंदर जो है आपको होम टैब मैंने बता दिया था, होम टैब में कौन से कौन से टूल्स जो हम काम में ले सकते हैं। लेकिन दोस्तों अभी insert tab में हम आ चुके हैं। insert tab में हमारे पास देखिए पेज है, टेबल्स है और कुछ ये जो है arts, clip art, shapes, smart arts दे रखे हैं। तो इनके अंदर जो है हम सीखेंगे। तो यहाँ पे पहला हमारे पास आ जाता है cover page. Cover page हम तब ले सकते हैं जब हम कोई बुक तैयार कर रहे होते हैं या फिर बुक का cover page बनाना हो, उसके लिए हम इसे ले सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे दे रखे हैं, तो इसके अंदर आप जो है ये cover page ले सकते हो। इसे आप मॉडिफाई भी कर सकते हो। मॉडिफाई करने के लिए आपको इस cover page को लेना होगा और जैसे ही आप लोगे तो यहाँ पे देखिए टाइटल्स वगैरह आप सेट कर सकते हो। ये मेरा यूजर नेम आ चुका है जो कि मैंने पीसी का दे रखा है। यहाँ पे आप जब क्लिक करोगे तो इसके अंदर जो है आप टाइटल दे सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे टाइटल दे दिया इंडियन लाइब्रेरी, कुछ इस तरीके से मैंने दे दिया है।
तो ऐसे आप जो है टाइटल दे सकते हो। तो इसके अंदर जो भी आपका बुक का टाइटल रहेगा वो टाइटल आप दे सकते हो। ये हमारा cover page होगा। अगर मैं आपको cover page दिखाऊं तो cover page किसे बोलते हैं, तो ये हमारा एक मोटा गत्ता आता है जिसको हम cover page बोलते हैं। ये हमारा cover page जो है तैयार कर सकते हैं हम। ठीक है दोस्तों, इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि हमारे पास आ जाता है ब्लैंक पेज। देखिए ये जो हमारा ब्लैंक पेज है, खाली पेज है एकदम, ये आप यहाँ से भी ले सकते हो। इसका जो शॉर्टकट है वो होता है कंट्रोल प्लस इंटर, और यहाँ पे पेज ब्रेक ले सकते हो। इसका शॉर्टकट की भी कंट्रोल प्लस इंटर ही होता है, तो आप यहाँ से ले सकते हो, और कंट्रोल प्लस न्यू से आप ब्लैंक पेज ले सकते हो। तो दोनों से आप ले सकते हो। इसके बाद में अगर हम बात करें तो हमारे पास टेबल ऑप्शन आ जाता है। तो टेबल्स ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसके अंदर जो है आप बहुत सारे कार्य कर सकते हो। तो दोस्तों टेबल्स का यूज हम ले सकते हैं यहाँ पे टेबल बनाने के लिए। यहाँ से आप जब आप जाओगे इस टेबल पे क्लिक करोगे तो करते ही आपके सामने कुछ बॉक्स बने हुए नजर आएंगे, जिसको हम सेल्स और रो बोलते हैं और कॉलम भी बोलते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास बन के आ चुके होंगे। जितना आपको कॉलम रो चाहिए उतना आप सेलेक्ट कर लोगे। नेक्स्ट हमारे पास आता है इंसर्ट टेबल। इंसर्ट टेबल से आप जो है इसके अंदर आपको कॉलम्स और रो की संख्या टाइप करनी होती है। यहाँ पे आपको पता होगा कि इसके अंदर ये दिया हुआ है नंबर ऑफ कॉलम्स और यहाँ पे दिया हुआ है नंबर ऑफ रोज। तो इसके अंदर हमें लिखना होता है कि कितनी हमें रो चाहिए, कितनी हमें कॉलम चाहिए। तो जैसे पाँच मुझे कॉलम चाहिए, दो हमें रो चाहिए। तो हम क्या करेंगे, ओके करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास पांच कॉलम आ गए हैं, दो रो आ चुकी हैं। तो इसको आप ले सकते हो, यहाँ से आप इसके अंदर डाटा ऐड कर सकते हो। अब इसके अंदर डाटा कैसे ऐड करना है वो एक्सेल का मैंने ट्यूटोरियल डाला हुआ है, उसके अंदर आप देख सकते हो कि इसके अंदर डाटा कैसे ऐड करना है। ऊपर आपको आई बटन पे लिंक भी मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप डायरेक्टली चेक कर सकते हो। उसके अंदर पहला मैंने डाल रखा कौन सी रो है कौन सी सेल है। तो यहाँ पे हम चले जाते हैं ड्रॉ टेबल्स में। ड्रॉ टेबल से हम खुद बना सकते हैं अपने अनुसार। जैसे मुझे इतना बड़ा बॉक्स चाहिए और इसके अंदर मुझे एक यहाँ पे चाहिए और एक यहाँ पे चाहिए मुझे, और इसके अंदर बीच में यहाँ पे ऊपर मुझे छोटी छोटी रो चाहिए। देखिए आप जब गवर्नमेंट वर्क्स करते हो, गवर्नमेंट ऑफिस कार्य करते हो, तो उसके अंदर जो है ऐसी रो बनानी होती है, तो उसके अंदर आप इसे काम में ले सकते हो। इससे आप मिटा सकते हो, इरेज कर सकते हो। फिर यहाँ पे हमारे पास आता है convert text to table. Convert text to table से हम क्या कर सकते हैं कि कोई भी जो टेक्स्ट हमारे पास लिखा होता है, जैसे मैं अभी आपके सामने टेक्स्ट लिखता हूँ, ये डेमो टेक्स्ट है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है और इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं चला जाता हूँ कन्वर्ट टेक्स्ट टू टेबल। देखिए पहले सेलेक्ट नहीं हो रहा है, जब मैं इसको क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे सेलेक्ट शो नहीं होगा ये। अगर आप इसको सेलेक्ट करोगे तभी ये आपके सामने शो होगा। तो मैंने सेलेक्ट कर लिया, अब यहाँ पे शो हो चुका है। तो हम करेंगे ओके और यहाँ पे ओके कर देंगे। तो अभी देखिए ये तीन बॉक्स में जो है बंद हो चुका है, यानी ये टेबल में चेंज हो चुका है।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है स्प्रेड सीट, जो एक्सेल की आप सीट लगा के एक्सेल का कार्य इसमें कर सकते हो। तो एक्सेल की सीट जब हम लगाएंगे तो यहाँ पे हमारे पास न्यू फाइल जो है ओपन होगी। ये हमारा एक्सेल ओपन हो चुका है, इसके अंदर हम एक्सेल का कार्य कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल चेंज हो चुका है। तो इसका हम एक्सेल का इसके अंदर कार्य कर सकते हैं, जैसे मार्कशीट वगैरह बनाना है तो मैं इसके अंदर आपको डाटा ऐड करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे राम लिखा और राम यहाँ पे मैंने 6000 डाल दिया और फिर यहाँ पे श्याम लिखा तो श्याम का मैंने यहाँ पे डाल दिया 7800। तो ये मैंने इसमें डाटा रिकॉर्ड कर दिया और मैं साइड में क्लिक कर देता हूँ तो यहाँ पे देखिए हमारे पास डाटा रह, रह गया है और फाइल हमारी क्लोज हो गई है। अगर आपको दोबारा से इसे ओपन करना है तो इसके ऊपर डबल क्लिक करना है तो हमारा एक्सेल ओपन हो जाएगा। तो ये हम एक्सेल स्प्रेडशीट काम में ले सकते हैं। फिर हमारे पास आता है option quick tables. Quick tables के अंदर हम कैलेंडर वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ पे कैलेंडर्स और सेकंड कैलेंडर्स, थर्ड कैलेंडर्स ये हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मैं सेकंड कैलेंडर लगाना चाहता हूँ तो यहाँ पे क्लिक किया तो यहाँ पे मेरे पास कैलेंडर आ चुका है। ये हम क्यों डालते हैं, क्योंकि हमें कोई मीटिंग में जाना होता है या फिर कुछ और है या फिर कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग्स हो, आप किसी को भेज रहे हो लेटर्स वगैरह, तो उसके अंदर आप एक डेट को मार्क कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पे मैंने 25 को मार्क कर दिया है, तो यहाँ पे 25 मई को जो है मीटिंग निर्धारित है, तो इसके अंदर जो है वो फाइल में देख करके 25 तारीख को याद रखेगा क्योंकि इसको हमने हाईलाइट कर दिया है। तो इस तरीके से ये हाईलाइट करने के काम में भी आता है। फिर हम यहाँ पे आ जाते हैं पिक्चर्स में। अगर आप रिज्यूम वगैरह तैयार कर रहे हो, आपको नहीं आता है रिज्यूम बनाना तो आप कमेंट कर दोगे तो आपको रिज्यूम बनाना बता देंगे। यहाँ पे हम रिज्यूम के अंदर जब पिक्चर लगाते हैं पासपोर्ट साइज, तो वो पिक्चर हम यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ से हमारी पिक्चर होती है, वो पिक्चर हम ले सकते हैं। इसके अंदर कोई भी पिक्चर आप इंसर्ट कर सकते हो। जैसे मैं ये पिक्चर इंसर्ट कर लिया हूँ और इसको हमें साइज में छोटा करना है तो यहाँ पे कोने बने हुए हैं, 9 कोने हैं, तो 9 कोने हम यहाँ पे काम में ले सकते हैं। ऐसे हम छोटा कर सकते हैं, ऊपर नीचे दाएं बाएं, यहाँ से हम इसको सेट कर सकते हैं। यहाँ से आप नहीं करना चाहते तो यहाँ से भी कर सकते हो, साइज में जाकर के यहाँ से आप छोटा कर सकते हो। ये आपको दिखाई दे रहा होगा साइज, यहाँ पे इसके अंदर जाके आप कर सकते हो। तो यहाँ से हम छोटा कर सकते हैं। जैसे हाइट में छोटा करना हो तो हम यहाँ नीचे से इसको छोटा कर लेंगे। तो ऐसे हम पासपोर्ट साइज फोटो जो है काम में ले सकते हैं, लगा सकते हैं। ये होता है क्लिप आर्ट। क्लिप आर्ट ये थ्री डी पिक्चर काम में लेने के काम आता है ये। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और कोई भी जैसे हमें क्लिप आर्ट या three D picture, cartoon type picture लेना हो तो यहाँ पे हम नाम लिखेंगे सर्च बॉक्स में। यहाँ पे सर्च बॉक्स आपको दिखाई दे रहा होगा, ये यहाँ पे सर्च बॉक्स है।
यहाँ पे हम लिखेंगे नाम, जैसे मैंने अभी गर्ल लिखा हुआ है और यहाँ पे गो करते ही गर्ल की इमेज आ जाएगी, तो यहाँ पे ओके करेंगे तो ये हमारे पास जो है एक पिक्चर आ चुकी है। तो इस तरीके से आप जो है क्लिप आर्ट ले सकते हो। ये shapes जो आर्ट्स आकृतियाँ बनाने के काम में आता है। कोई भी आकृति आप यहाँ से ले सकते हो, जैसे मैं अभी स्माइलिंग की आकृति ले रहा हूँ तो यहाँ से आप आकृति ले सकते हो और इसके अंदर कलर्स भी चेंज कर सकते हो। ये फॉर्मेटिंग है, ये फॉर्मेटिंग आपको अलग से बताई जाएगी। फिर यहाँ पे smart art आ गया अपना। smart art होता है कोई भी साइंस की ग्राफिक्स दर्शाने के लिए, कोई भी ग्राफिक्स डिजाइन कर रहे हो आप तो उसके लिए ये है जो है आप ले सकते हो। जैसे मैट्रिक्स, पिरामिड, पिक्चर के रूप में, साइकिल के रूप में, प्रोसेसिंग के रूप में, लिस्ट के रूप में ये आप ले सकते हो। अगर आप लिस्ट के रूप में लेते हो तो कुछ इस तरीके से आप ले सकते हो। यहाँ पे टेक्स्ट डाल सकते हो, लिस्ट बना सकते हो। जैसे यहाँ पे एक नाम हमने लिख दिया कंप्यूटर, तो कंप्यूटर के कौन से भाग हो गए, जैसे पीसी, यहाँ पे हमने लिख दिया कंप्यूटर पीसी और यहाँ पे लिख दिया सीपीयू, माउस, कीबोर्ड, तो तीन पार्ट हो गए इसके। तो ऐसे आप लिस्ट बना सकते हो। फिर यहाँ पे हमारे पास आ जाता है charts. तो chart हमेशा एक्सेल डाटा के साथ में लगाना पड़ता है, तो वैसे सिंपली आप लगा सकते हो, ऐसी कोई बात नहीं है। डेमो के रूप में आप देख सकते हो। जैसे मैं अभी chart लगाऊं तो लाइन के रूप में मैं लगाना चाहता हूं, तो यहाँ पे ओके करेंगे तो ये देखिए ये chart जो है लग चुका है हमारा और यहाँ पे ये डाटा आ चुका है, category one, category two, category three, category four. ये हमारा जो है इसका डाटा आ चुका है और ये हमारा chart लग चुका है। तो कुछ इस तरीके से आप chart इस्तेमाल में ले सकते हो। अगर आपको chart इस्तेमाल में लेना नहीं आता तो एक्सेल के वीडियो मैंने डाल रखे हैं, तो वहाँ पे जाके आप जो है चेक कर सकते हो इसे और देख सकते हो। फिर हमारे पास आ जाता है screenshot. जब आप मोबाइल में screenshot लेते हो तो आप पीसी में भी screenshot ले सकते हो। तो यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और स्क्रीन क्लिपिंग पे क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। जैसे ही हम ओके करेंगे ये स्क्रीन वाइट हो गई है। अब हमें जहाँ से screenshot लेना है वो ले सकते हैं। जैसे मुझे यहाँ से screenshot लेना है तो मैं यहाँ पे ओके करूँगा तो ये मेरा screenshot यहाँ पे आ चुका है। ठीक है दोस्तों, ऐसे आप screenshot ले सकते हो। तो ये हमारे जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट जो लगभग लगभग हमें यूज करने पड़ते हैं MS office के अंदर। जब आप स्कूल में या कहीं भी वर्क कर रहे होते हैं तो उसके अंदर जो है आप इसे काम में ले सकते हो। तो ये इंपॉर्टेंट टूल्स थे, बाकी इसमें इंपॉर्टेंट टूल्स और भी हैं, ये हम सेकंड वीडियो में देखेंगे। इंसर्ट का ये फर्स्ट पार्ट है, इंसर्ट का एक सेकंड पार्ट भी आएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किया है अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जल्दी आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए गुड बाय।